आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ सावन स्पेशल मीठी sevaiyan की रेसिपी। सावन चल रहे हैं और इस महीने में ना स्पेशली इन सेवैयों को बना के खाया जाता है।
तो चलते हैं रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
सबसे पहले हमें सेवई को भून के तैयार करना है तो कढ़ाई या फिर पैन में एक चम्मच घी डाल के उसे हम गर्म कर लेंगे। तो घी यहाँ पे पिघल गया है। अब आप गैस का आंच बिल्कुल धीमा कर दें और यहाँ पे आपको डालना है आधा कप सेवई। तो यहाँ पे मैंने बारीक वाली सेवई का इस्तेमाल किया है, चाहे तो आप जो थोड़ी मोटी वाली सेवई आती है ना उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो बारीक वाली सेवई है ना ये थोड़ी सी भुनी हुई होती है, तो इसे आपको बहुत ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है। तो बस धीमी आंच पे आप इसे दो मिनट भून लें ताकि जो घी का फ्लेवर है वो सेवई में अच्छे से आ जाए। दो मिनट हो गए हैं, सेवई यहाँ पे भुन गई है और आप देख सकते हैं इसका जो कलर है ना वो पहले से थोड़ा सा डार्क हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे ना कि इसमें हम डालेंगे दूध। तो दूध को मैंने क्या किया था ना पहले ही गर्म करके रख लिया था, इसलिए सेवई को भुनने के बाद डायरेक्ट मैंने इसी में दूध डाल दिया है। अगर आपने दूध को पहले से गर्म नहीं किया है तो आप पहले सेवई को भून के निकाल लें, दूध को डाल के दूध में एक उबाल आने दें, उसके बाद आप सेवई डालें। नहीं तो क्या होता है ना कभी-कभी दूध फट जाता है। सेवई की खीर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध का इस्तेमाल किया है और यहाँ पे मैंने फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल नहीं किया है, फिर भी हमारी जो ये खीर है ना वो बहुत मलाईदार बन के तैयार होगी। तो अब आप यहाँ पे कुछ सूखे मेवे डाल दें। तो मैं यहाँ पे काजू, बादाम, किशमिश और थोड़े से चिरौंजी डाल रही हूँ। चिरौंजी ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है जब ये चिरौंजी खाते समय मुंह पे पड़ती है ना, बहुत अच्छा लगता है। तो ट्राई करके देखिएगा, आपको ये बहुत पसंद आने वाला है। सूखे मेवे की मात्रा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं, या फिर आपको जो सूखे मेवे पसंद हो ना उसे डाल के आप इस sevaiyan को बना सकते हैं। तो मुझे sevaiyan में ना मखाना बहुत पसंद है, तो थोड़े से यहाँ पे मैं मखाना ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास है तो आप ज़रूर डालिएगा। तो बस यहाँ पे आप इसे अच्छे से मिला लें और गैस का आंच बिल्कुल धीमा कर दें और धीमी आंच पे आप इसे 10 मिनट तक पकने के लिए छोड़ दें ताकि जो ये दूध है वो थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए और मलाईदार हो जाए। और हाँ, बीच-बीच में आप इसे चलाते जाएं और कढ़ाई के किनारे पे जो मलाई जम जाती है ना उसे कलछी या चम्मच से इस प्रकार से निकाल के कढ़ाई में डाल दें। और जैसे जैसे ये पकता जाएगा आप देखेंगे कि दूध का जो कलर है वो थोड़ा सा चेंज हो गया है और जो दूध है वो भी काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। सेवई को पकते हुए यहाँ पे पूरे 10 मिनट हो गए हैं और ये पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो अब आपको यहाँ पे चीनी ऐड करना है। तो मैं यहाँ पे चार चम्मच चीनी डाल रही हूँ। अगर आप मीठा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं ना तो चीनी का अनुपात आप अपने हिसाब से थोड़ा सा बढ़ा लें, लेकिन चार चम्मच चीनी बिल्कुल परफेक्ट है। साथ ही साथ सेवई में एक अच्छी खुशबू के लिए यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो इलायची। इलायची को मैंने आगे से खोल दिया है, उसके बाद मैंने डाला है। चाहे तो आप इलायची पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
चीनी डालने के बाद आप इसे दो मिनट और पका लें, क्योंकि चीनी जब घुलेगी तो दूध थोड़ा सा पतला हो जाएगा। तो चीनी डालने के बाद मीडियम आंच पे मैंने दो मिनट इसे और पका लिया है और ये देखिए कितना गाढ़ा मलाईदार हमारा सेवई बनके तैयार हुआ है। और यहाँ पे मैं आपको सेवई की कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। ये देखिए, जब आप सेवई को कलछी से गिराएं ना तो धार की तरह गिरना चाहिए, क्योंकि अभी तो सेवई काफ़ी गर्म है और जब सेवई ठंडा होता है ना तो काफ़ी दूध सोख लेता है, तो इसमें थोड़ा सा हमें एक्स्ट्रा दूध रखना होता है, नहीं तो क्या होगा ना बाद में जो सेवई है ना वो सूखी सूखी सी हो जाएगी। लेकिन अगर आप सेवई को गर्मा गर्म सर्व करना चाहते हैं तो इसे दो मिनट और पका लें और थोड़ा सा गाढ़ा कर लें। अगर सेवई ठंडी होने के बाद गाढ़ी हो गई है ना तो आप क्या करें कि थोड़ा सा गर्म दूध करके उसमें ऐड कर लें और थोड़ा सा पतला कर लें। तो चलते हैं अब हम इसे सर्व करने के लिए। इतनी सेवई में परिवार के चार से पाँच लोग बहुत ही आराम से खा लेंगे और उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो। सर्व करने से पहले थोड़ा सा हम इसके ऊपर कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे बादाम और पिस्ता से इसकी गार्निशिंग की है ताकि ये देखने में और भी अच्छा लगे और खाने में तो ये स्वादिष्ट है ही। मतलब अगर आपने इसे एक बार खा लिया ना तो सेवई को बार-बार ऐसे ही बना के खाना पसंद करेंगे। तो अब आप क्या करें कि इसे दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दें ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। उसके बाद आप इसे सर्व करें। उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो। रेसिपी को बनाने में अगर कोई भी समस्या आए तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकती हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूं। रेसिपी को और भी ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोग इस स्वाद का आनंद उठा सकें। मिलती हैं एक और नई रेसिपी के साथ रेसिपी मंत्रा में। तब तक के लिए बाय बाय।